Very good morning students, how are you all? I hope that you all are fine and staying at your home. So students, I am your class teacher and today I am going to teach you Hindi of class LKG. बिटा, हिंदी में हम सबको पता है कि अ से ग्यातक वनमाला होती हैं, जो कि हम अपनी प्रीवियस क्लास में भी पढ़ चुके हैं. अ से ग्यातक वनमाला जो की स्वर और वेंजनों के मेल से बनती हैं, जिसमें तेरा स्वर होते हैं और बाकी सब वेंजन होते हैं. आज मैं आपको दो अक्षरों से मिलकर बनने वाले शब्द की रीडिंग करवाऊंगे और उन्हीं के बारे में मैं आपको बताऊंगे. तो सबसे पहले जो आज हम स्टार्ट करेंगे, आज हम रीडिंग करेंगे पेज नंबर 16, 17, 18, 19 तो ओपन यो पेज, पेज नंबर 16 बिना मात्रा की दो बन वाले शब्द. फाला फल, नाला नल, घटा घट, खात घट, बस बस, पर पर, कप कप, जग जग, नाथ नथ, टब टब, एक एक, हला हल. नेक्स पीश पे आते हैं अब हम, थाना थन, वाक वक, छत चत, जड़ जड़, दस दस, नट नट, घर घर, वाना वन, फाना फन, धना धन, यग्या यग्य, मगा मग, और अब हमें क्या करना है, वर्णों को मिला कर पढ़ना है. जगा जग, टब टब, लठा लठ, खाटा खट, पाथा पथ, खतो खत, नामा नम, सचा सच, हमा हम, तका तक, मठा मठ, रसा रसा. अब, अब, पड़, पड़, थाला, थल, जट, जट, जय, जय, कह, कह, जज, जज, बम, बम, हठ, हठ, चख, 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 तना, तन, नाब, नब, अब इसको हम बिना रुक के एक बार रीट करते हैं इस तरीके से. जग, तब, लठ, खट, पथ, खट, नम, सच, हम, तक, मठ, रस, अब, पड़, थल, जट, जय, कह, जज, बम, हठ, चख, तन, नब. तो यह क्या आपने पड़ा? दो वर्णों को मिलाकर बनने वाले शब्दों की हमने क्या करी? रीडिंग करें. अब हम इसी के आगे प्रैक्टिस करेंगे. देखें. किस चीज का विक्चर है? किस चीज का विक्चर है? टब टब. अब हम आप लिखिए भर भर. तो हमशे हम आप लेख देगे तब टब. टब भर. ये क्या दिख रहा है कप, कप, कप रख अब ये क्या है बताईए कि स्वीज का फिक्चर है ये है ख, त, खत, खत, फड ये तो सब को पता है ये क्या है घर, तो हमने क्या लिख दिया घर, घर, चल तो बहुत हی सारी छीज़ी दिख रहे हैं इसमें अंगूर है, आम है और ये क्या है बनाना है तो ये सब क्या चीज़े हैं? ये है फल तो हमने आपर क्या लग देंगे फल, चक और ये क्या है? ज़श, गल चड रख तो इस तरीके से हम क्या करेंगे? अपने पारेंट्स की हेल्प से प्राक्टिस करेंगे दो अक्षरों वाले शब्दों को लिखने की I hope that you all understand it Keep practicing at your home Thank you and have a nice day Bye